Hello and welcome friends, Microsoft S Q L सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं। यहां पे देख सकते हैं एसक्यूएल में कितने टाइप के कमांड होते हैं ये आपको नजर आ रहे हैं। जैसे एसक्यूएल में देखिए एक डीडीएल कमांड होता है, डीएमएल होता है, डीसीएल होता है और टीसीएल होता है। इन सब के बारे में मैं आपको पहले बता चुका हूं। डीडीएल कमांड के बारे में हम पहले देख चुके हैं। डीडीएल में आपको create, alter, drop, truncate, comment और रीनेम कमांड मिलते हैं। जबकि डीएमएल डीएमएल जो कमांड होता है उसमें आपको select, insert, update, delete, merge, call, explain plan और लॉक टेबल, ये सारे कमांड्स आपको मिल जाते हैं डीएमएल में। इसी तरह से डीसीएल में आपको ग्रांट और रिवोक कमांड मिलता है और लास्ट होता है टीसीएल। टीसीएल में आपको मिलता है कमिट, रोल बैक और सेव पॉइंट और at last set transaction command. अब इन सबका फुल फॉर्म समझ लेते हैं क्या होता है। देखिए जो डीडीएल होता है उसे बोलते हैं हम डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज और यहाँ पर डीएमएल को बोलते हैं हम डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज और डीसीएल को हम बोलते हैं डेटा कंट्रोल लैंग्वेज। इसी तरीके से टीसीएल जो है इसे बोलते हैं ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज। एक और होता है लेकिन जिसका जिक्र मैंने किया नहीं है, जिसे हम बोलते हैं डाटा क्वेरी लैंग्वेज, जिसे हम डी क्यू एल बोलते हैं।